आज की इस क्लास में आप लोगों को क्लास ट्वेल्व की सामान्य हिंदी विषय के अंतर्गत जो आपके पेपर में क्वेश्चन नंबर चार पूछा जाता है, जिसमें ये कहा जाता है आपसे कि दिए गए पद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यानी आपको एक पद्यांश दिया जाता है और उससे संबंधित आपसे पांच प्रश्न पूछे जाते हैं और ये प्रश्न टोटल दस अंकों का होता है। तो आज की क्लास में मैंने आप लोगों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण पद्यांश उठाया है जो कि board एग्जाम में कई बार पूछा गया है। इसको ध्यान से देखिएगा और बहुत ही अच्छी तरीके से आप लोगों को हम एक्सप्लेन करने वाले हैं। साथ ही में ये भी बताएंगे कि आप अपने board एग्जाम में जब भी पद्यांश जब पूछा जाए तो आपको कॉपी में उसका उत्तर कैसे लिखना है जिससे आप लोगों को पूरे नंबर दस मार्क्स मिल जाएं। ठीक है ना। देखिए मैंने आपके सामने यहाँ पर नोट भी किया है बहुत ही अच्छे तरीके से। तो पहले यहाँ पर देखते हैं कि आपको दिया क्या गया है। लज्जाशीला पथिक महिला जो कहीं दृष्ट आए, होने देना विकृत वसना तो ना तू सुंदरी को। यहाँ पर राधिका जी पवन दूतिका से कहती हैं कि हे पवन दूतिका, यदि रास्ते पर चलने वाली कोई महिला या कोई स्त्री जो कि लज्जाशील हो, लाजवंती हो, वो आपको कहीं पर अगर दिख जाए, होने देना विकृत वसना, विकृत का मतलब होता है अस्त व्यस्त, वसना का मतलब वस्त्र, तो ना का मतलब नहीं, तू सुंदरी को मतलब उस सुंदरी के वस्त्रों को विकृत नहीं होने देना। ना का मतलब नहीं, विकृत का मतलब अस्त व्यस्त नहीं होने देना। ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर राधिका जी पवन दूतिका से कहती हैं कि हे पवन दूतिका, यदि रास्ते पर चलने वाली कोई महिला या रास्ते पर चलने वाली कोई लज्जाशील महिला दिख जाए तुमको, तो उस सुंदरी के वस्त्रों को विकृत नहीं होने देना, अस्त व्यस्त नहीं होने देना अपनी हवा के माध्यम से। आगे यहाँ पर दिया गया है, जो थोड़ी भी श्रमित हो गोद ले श्रांतिक होना, यदि वह महिला थोड़ी सी भी थकी हो तो उसे गोद लेकर के उसकी थकावट को दूर करना। श्रांति का मतलब क्या, थकावट, उसकी थकावट को खो देना यानी दूर कर देना। होठों की और कमलमुखी की मलानताएं मिटाना, होठों की मतलब उसके होठों की और कमल के समान मुख की, कमल मुख क्या लिखा, कमल मुख की मलानताएं, मलानताएं का मतलब होता है सूखापन, मुरझायापन। होठों की और कमल के समान मुख की जो सूखापन है, मुरझायापन है, उसको मिटा देना, उसको खुश कर देना, यानी उसके चेहरे को खुश कर देना। जो कमल के समान चेहरा है और उस पर जो मुरझायापन है उसको मिटा देना। ये कहती है पवन दूतिका से राधिका जी। आगे क्या बताया जा रहा है कि कोई क्लांता कृषक ललना खेत में जो दिख जाए। देखिए कोई क्लांता, क्लांता का मतलब क्या होता है, कलेश, कष्ट। कोई क्लांता कृषक ललना का मतलब किसान की बेटी, ललना का मतलब होता है बेटी, किसान की बेटी अगर खेत में दिख जाए जो कि क्लांता, क्लांता का मतलब परेशान हो, धीरे धीरे परस उसकी क्लांतियों को मिटाना, धीरे धीरे अपने स्पर्श से, परस का मतलब होता है स्पर्श से उसकी क्लांतियों को मिटाना, मतलब स्पर्श करके उसकी क्लांतियों का मतलब कष्टों को दूर कर देना।
यहाँ पर पवन दूतिका से राधिका जी कहती हैं कि यदि कोई थकी हुई किसान की बेटी खेत में दिख जाए तो अपने स्पर्श से धीरे धीरे उसके कष्टों को दूर कर देना, ठीक है ना। फिर आगे देखिए क्या बताया जा रहा है कि जाता कोई जलद यदि हो व्योम में तो उसे ला छाया द्वारा सुखित करना तप्त भूतांगना को। मतलब ये कहा जा रहा है कि जाता कोई जलद, जलद का मतलब क्या होता है, कोई आ, कोई जो है बादल, यदि व्योम, व्योम का मतलब आकाश में, ठीक है, यदि कोई बादल आकाश में जा रहा होगा तो उसे ला करके, ठीक है, उसकी छाया द्वारा सुखी कर देना तप्त भूतांगना को। तप्त भूतांगना का मतलब होता है जलती हुई धरती को, ठीक है। अगर कोई जो है बादल आकाश में जा रहा हो तो उसे ला करके उसकी छाया द्वारा इस जलती हुई धरती को सुखित कर देना, यानी ठंडा कर देना। उम्मीद है कि आप सभी लोगों को ये व्याख्या अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। अगर व्याख्या समझ में आ गई है तो प्रश्नों के उत्तर देना तुरंत आप सीख जाओगे, कोई दिक्कत नहीं है, आप उत्तर तुरंत दे दोगे। यहाँ पर पहला प्रश्न पूछा गया है, उपर्युक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो संदर्भ मैंने बताया है कि बिल्कुल ऐसे लिखिए, देखिएगा, देखिए मैंने आपके समक्ष लिखा हुआ है। संदर्भ ऐसे लिखना है कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक सामान्य हिंदी के पवन दूतिका शीर्षक से लिया गया है और इसके कवि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरि अवध हैं। ये कवि हैं, यहाँ पर कवि लिखिएगा, लेखक नहीं कर दीजिएगा गद्यांश के तरीके से, ठीक है। इस तरीके से पद्यांश का संदर्भ लिखना है आपको। फिर आगे बात करें, और बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा कर नहीं लिखना, जितना आवश्यक है उतना ही लिखिएगा। रेखांकित अंश की व्याख्या मैंने अभी आप लोगों को अच्छी तरीके से व्याख्या की है कि जो थोड़ी भी श्रमित हो वह गोद ले श्रांति खोना, होठों की और कमल मुखी की म्लानताएं मिटाना। राधिका जी कहती हैं पवन दूतिका से कि अगर वह महिला थोड़ी सी भी श्रमित हो, थकी हो, तो उससे अपने गोद लेकर के उसकी थकावट को खो देना, दूर कर देना। होठों की और कमल मुख की म्लानता मिटाना, होठों की, उसके होठों की और कमल के समान मुख की जो मुरझायापन है, कमल के समान मुख का जो मुरझायापन है या जो सूखापन है उसको मिटा देना, ठीक है। तो ये हो जाएगी रेखांकित अंश की व्याख्या। उसके बाद आगे बात करें तो राधा लज्जाशील पथिक महिला के बारे में क्या कहना चाहती हैं, तो आपने अभी जाना कि राधिका जी जो हैं या राधा जी जो हैं वो पथिक महिला के बारे में क्या कहना चाहती हैं। देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या बिल्कुल ऐसे कर देना जैसे मैंने यहाँ पर किया है, आप देख सकते हो, ठीक है। मैंने आपको बता ही दिया इसकी व्याख्या। अब देखिए राधा जी पवन को समझाती हैं कि तुझे मार्ग में यदि तुझे मार्ग में ब्रजभूमि की लज्जाशील महिलाएं यदि कहीं पर दिखाई दे जाएं तो कहीं अपनी चंचलता का प्रदर्शन करते हुए उसके वस्त्रों को उड़ाकर उसके कोमल अंगों को अनावृत मत कर देना। ये कह, कहना चाहती हैं राधा जी पवन दूतिका से, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप उत्तर दे सकते हो, या एक लाइन में आप ऐसे भी बोल सकते हो कि राधिका जी पवन दूतिका से कहती हैं कि अगर रास्ते में कोई लज्जाशील महिला तुमको दिख जाए तो उस सुंदरी के वस्त्रों को अस्त व्यस्त नहीं होने देना अपनी चंचलता का प्रदर्शन करके, ठीक है।
यहाँ पर आगे दिया गया है कि होठों की और कमल मुख में कौन सा अलंकार है। आप देख सकते हो होठों की औ मतलब उसके होठों की औ का मतलब, और कमल मुख की मतलब होता है कमल के समान मुख की, ठीक है। तो यहाँ पर मुख की जो तुलना की गई है, ठीक है, जो मुख की तुलना की गई है वो कमल से की गई है, समानता जो की गई है। तो यहाँ पर जो अलंकार पूछा गया वो रूपक अलंकार हो जाएगा। होठों की और कमल मुख में कैसा अलंकार होगा, रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है। उसके बाद यहाँ पर एक प्रश्न और भैया पूछा गया है, इसको भी जान लेते हैं। इसमें क्या पूछा गया है, इसमें यह पूछा गया है कि जलद, जलद का मतलब क्या है, कृषक ललना का मतलब क्या है। तो मैंने अच्छी तरीके से आपको बता दिया है कि जलद, जलद का मतलब अभी देखिए आपका यहाँ पर लिखा था जलद और उसके बाद लिखा था व्योम। मैंने कहा जलद का मतलब बादल होता है, व्योम का मतलब आकाश में होता है। और मैंने ये भी बताया कि कृषक ललना का मतलब किसान की बेटी होता है। तो दोनों का यहाँ पर क्या पूछा गया था, अर्थ पूछा गया था। तो इस तरीके से भैया मेरा कहने का मतलब ये है कि जो भी पद्यांश आपके एग्जाम में पूछा जाएगा उसकी व्याख्या आप सभी लोगों को अच्छे तरीके से आनी चाहिए, उसके प्रश्नों का जवाब आप तुरंत दे डालोगे, ठीक है ना। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये व्याख्या, ये पद्यांश अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।